आप सभी लोगों का स्वागत है Sachitanand Math पे। तो हम एक न्यू वीडियो में आपसे मिलते हैं और कुछ घन के बारे में आपको सुझाव देंगे कि घन किसे कहते हैं, उनका परिभाषा और कुछ सवाल बनाएंगे। तो पहले आप घन के परिचय आप जाने। तो घन को हम लोग इंग्लिश में कहते हैं क्यूब कहते हैं, और क्यूब का मतलब होता है इस तरह कि किसी नंबर को यदि आप तीन बार लिख लेते हैं, यानी एक गुणते एक गुणते एक, और जो आता है उसी को हम लोग घन कहते हैं। ये छोटी पॉइंट जो आप जानते हैं, और हम इससे अच्छा कुछ बातें सुनाएंगे, आप भागेंगे नहीं। जैसे क्यूब का मतलब हम बताएं, किसी नंबर को तीन बार रख के गुना करते हैं, जैसे दो गुणते दो और गुणते दो, एक का तो हम कभी गुणा करते हैं कितनों बार तो पता नहीं चलता है कि हो क्या रहा है, घट रहा है कि कुछ हो रहा है। तो एक को छोड़ देते हैं, दो से ट्राई करते हैं, तो दो दूना के चार, चार दूना के आठ, तो आठ हम लोग का दो का क्यूब होता है आठ। ये बात आप जानते हैं, ये बात आप जानते हैं। तो हम पहले इनका परिभाषा बताएं। तो परिभाषा बताने से पहले हम इनका फिगर पहले दिखाएं कि फिगर किस तरह क्यूब का होता है। तो देखिए क्यूब का फिगर, या इनको छोड़ें वर्ग पे बनाएं हम, वर्ग हम लोग का ये है। और कैसे बनाते हैं, एक हम वर्ग बनाए, इसके बीचों बीच से हम एक फिगर खींचेंगे जो इस तरह हम लोग को दिखेगा। हो गया। अब उसके बाद इनको हम लोग मिलाएं, तो कैसे मिलाएंगे देखिए, ये वाले रेखा इनको मिला देते हैं और ये वाला रेखा इनसे मिला देंगे। इसी तरह पांचों छह रेखों को और ये वाले यहाँ से हम इनको इनके साथ मिला देते हैं और ये वाले पॉइंट को इनके साथ। इन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, क्यूब कहते हैं। इनको हम लोग क्यूब कहते हैं। तो अब हम लोग को करना क्या है, इनमें फिगर आपको दिखा दिए, फिगर आपको दिखा दिए कि क्यूब का फिगर यही होता है। अब देखिए जो हम लोग का मान के चलिए पहले एक इस तरह एक रेखा खींचे, तो एक रेखा इस तरह से मिलकर इनमें देखिए कितने रेखा बने हैं, जिनको हम लोग एक बात कहेंगे एक समान छह, एक समान छह वर्गाकार। यानी इसमें एक समान छह वर्गाकार का मतलब देखिए, ये सबसे पहले ऊपर वाला एक शेप दिख रहा है आपको, दिख रहा है। इसी तरह आपको इधर से एक दिख रहा है और इस साइड से आपको एक दिख रहा है, नीचे से दिख रहा है, तो इस तरह मिल के जो वर्गाकार इसमें कहाँ है, छह है, और समतल पृष्ठों से घिरी हुई, घिरी हुई का मतलब बंद, बंद ठोस आकृति को हम लोग घन कहते हैं। तो आप भुजा का मतलब समझते हैं बाएं, एक एक छोटे छोटे बाहों बाहों से मिलकर ये आकृति यानी घन बना हुआ है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, घन कहते हैं, क्यूब कहते हैं। अब हम इनको बना, अगला नंबर देखिए, अगला इनका हम एक छोटी पॉइंट दिखाएं कि ए को हम लोग घन की एक भुजा की लंबाई या ए को हम लोग घन के कोर कहते हैं। हमारे ये बताने का मतलब ये हुआ कि हम लोग भुजा को, तो पहले हम इनका सूत्र से आपको परिचय करा दें। सूत्र को हम लोग इंग्लिश में फार्मूला कहते हैं, और फार्मूला याद करने के लिए सबसे आसान, बहुत से लोग फार्मूला लिखने में दिक्कत होता है, तो एफ ओ आर पहले लिखेंगे, एफ ओ आर लिखेंगे पहले, एफ ओ आर ये तो सब लोग जानते हैं फार। उसके बाद मूला, मूला का मतलब आप जानते हैं मूला किसे कहा जाता है, मूली साहब को कहा जाता है, M U M U L A मुला। फार तो हम लोग का सूत्र में बन जाता है फार्मूला, और मुल्ला मीन्स मौलवी साहब को मुल्ला कहा जाता है। तो आप जानेंगे यहाँ पे कि घन की पृष्ठीय क्षेत्रफल को हम लोग सूत्र में छह ए स्क्वायर से जानते हैं। घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल को छह ए स्क्वायर कहते हैं, और घन का आयतन ए क्यू, ए क्यू। तो हम लोग यदि जिनके पावर यदि ए हो, ए के पावर दो हो तो स्क्वायर, तो स्क्वायर का मतलब दो, और यदि तीन हो तो उनको हम लोग क्यूब कहते हैं। और इसी तरह बढ़ता हुआ चला जाए, फोर हो तो फोर टाइम्स, फाइव हो तो फाइव टाइम्स कह देंगे। अब अब हम लोग को अब जानना है कि ये जो होता है घन की एक भुजा की लंबाई, एक भुजा की लंबाई का मतलब ये हुआ कि जो ये हम लोग को दिख रहा है, देखिए इसमें देखिएगा मिलेगा आपको, जो ये दिख रहा है इस लंबाई को हम लोग ए से कहते हैं। किससे कहते हैं? ए से कहते हैं, इस लंबाई को ए से। और घन की प्रत्येक लंबाई बराबर होता है, बात जाने, घन की प्रत्येक लंबाई बराबर होता है। और यदि बराबर नहीं होता तो आपके जो बक्से हैं संदूक, वो टेढ़ा हो जाता, वो क्या हो जाता, टेढ़ा हो जाता, पचका हुआ जैसा नजर। अब जब पचक जाता है, टेढ़ा हो जाता है, तो आप कहते हैं अच्छा नहीं है, टेढ़ा है, तो उनकी लंबाई कम बेसी हो जाती है पचकते समय। तो अब इनमें हम एक घन का एक कोर की लंबाई को कहते हैं। अब हम लोग कोर हो या लंबा, कोर हो या भुजा। तो हम इनको भुजा भी कहेंगे और इन्हीं को हम कोर भी कहेंगे, यानी दोनों बात। तो इस बातों को सेट करने के लिए देखिए यहाँ पे मिला है अथवा, क्या मिला है? अथवा। अथवा मीन्स भुजा आपको सवाल में मिल सकता है या तो कोर, दोनों चीज मिल सकता है। अथवा मीन्स दोनों होता है, होता है ना, कब खाना खाएंगे, चावल खाएंगे कि रोटी खाएंगे, तो दोनों ऑप्शन रखेंगे तो दोनों मिलेगा, नहीं तो एक रखेंगे तो एक। तो इन दोनों में से सवाल में मिल सकता है, कोर कहिए या भुजा, आप इससे घबराएंगे नहीं। अब हम अगला नंबर एक सवाल बनाते हैं, सवाल बनाते हैं इनमें एक घन के प्रत्येक कोर की लंबाई, घन के प्रत्येक कोर की लंबाई। तो सवाल देखिए, एक घन के प्रत्येक कोर की लंबाई चार सेंटीमीटर दिया गया। कितना सेंटीमीटर? चार सेंटीमीटर है। अब हम लोग को करना क्या है, उस घन की पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि ए का मान दिया है चार सेंटीमीटर, ए का मान चार सेंटीमीटर है और घन का प्रत्येक लंबाई बराबर होते हैं, इसमें तो कोई दिक्कत समस्या है नहीं। अब आपको करना क्या है, लिखेंगे सूत्र घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्षेत्रफल। तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल के लिए आप फार्मूला देख सकते हैं, जहां पे यहां पे लिखे थे हम घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। देखिए हम लोग का घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर छह ए स्क्वायर होता है। ये आपको पता होना चाहिए तभी तो सवाल बना पाएंगे। उसके बाद अब हम लोग यहाँ पे रखते हैं छह ए स्क्वायर और ए का मान आपको दिया गया है, तो लिखेंगे छह गुणते ए स्क्वायर का मतलब कि ए को हम लोग दो बार लिखेंगे। ए स्क्वायर का प्रसार यानी ए गुणते ए होता है और इसी को तो हम लोग ए स्क्वायर लिखते हैं, तो हम ए के जगह पे चार गुणते चार लिखेंगे, चार गुणते चार। अब इनका आपस में गुणा कर दिया जाए, छह का इनमें गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस, छह चौके चौबीस और गुणते चार, चार का गुणा करेंगे तो चार चौके सोलह होगा, हाथ में लगा एक और चार दूना के आठ, कितना हुआ? आठ और एक नौ, छियानवे। तो आप इतने करके छोड़ देते हैं सवाल एग्जाम में और कहते हैं कि सवाल आपने सही कर दिया, लेकिन आपका सवाल सही नहीं है। कहाँ गलत है? जब आप इनके जैसे आप मात्रक लिखते हैं, किसी का मात्रक लिखा जाता है तो आप इनका सेंटीमीटर में है तो आप सेंटीमीटर में लिखेंगे, लेकिन यहीं पे ध्यान देंगे कि हम यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर करेंगे तब हम लोग का सही होगा। ये हुआ कैसे ये जानेंगे। जब आप सेंटीमीटर का गुना करेंगे सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर का गुना सेंटीमीटर में करेंगे तो सेंटीमीटर के पावर एक छिपा रहता है और इनके भी पावर एक छिपा रहता है, तो यही जुट जाता है, यानी बेस समान हो तो पावर जुट जाते हैं, तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाता है, सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाता है। आपको इसी बात का ध्यान देना है कि हम चार सेंटीमीटर है ना, तो चार का गुणा चार में करेंगे, चार सेंटीमीटर गुणते चार सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर और सेंटीमीटर के पावर एक एक जुट के दो हो जाएंगे। तो आप यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होंगे कि छियानवे सेंटीमीटर आया कहाँ। क्लियर हुआ? अगला सवाल देखिए। अगला सवाल है, किसी घन के एक भुजा की लंबाई चार सेंटीमीटर है, ठीक है, और घन का आयतन पता करना है, तो घन का आयतन बराबर, घन का आयतन बराबर होता है। अब घन का आयतन का भी फार्मूला देख लीजिए कि घन का आयतन का फार्मूला क्या होता है। तो घन का आयतन का फार्मूला होता है ए क्यू। क्या होता है? ए क्यू। तो हम वहां पे रखेंगे A cube, A cube. Clear है? तो फार्मूला एक दो बार सवाल बनाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है ना कोई समस्या होगा, लेकिन प्रैक्टिस मन से करेंगे तब। हम ए क्यू, अब यहाँ पे एक भुजा की लंबाई पता है कितना, चार सेंटीमीटर, तो हम रखेंगे यहाँ पे चार सेंटीमीटर गुणते चार सेंटीमीटर और गुणते चार सेंटीमीटर। हो गया क्लियर। चार का चार में गुणा करेंगे तो सोलह, और हो गया हम लोग को कितना, सोलह। और सेंटीमीटर का सेंटीमीटर में गुणा करेंगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी पीछे दिखाए थे, पिछले सवाल में आपको बताएं कि सेंटीमीटर का सेंटीमीटर में गुणा करेंगे तो सेंटीमीटर का कितना हुआ, दो हुआ, अभी गुना करना है एक और सेंटीमीटर से, तो इनका दोनों बेस समान है तो इनका भी एक, दो और एक तीन, तो कितना हुआ सोलह गुणते चार और सेंटीमीटर क्यूब। बाद में ये नहीं कहेंगे कि क्यूब कहाँ आया, तो काम बिगड़ जाएगा। समझते हुए आगे चलेंगे और समझ में आए तो एक लाइक करिए। अब देखिए यहाँ सोलह चौके होता है कितना, चौंसठ, और यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर चल रहा है। तो ये बात आपको समझ में आया कि नहीं? घन का आयतन कितना हो गया, चौंसठ सेंटीमीटर क्यूब। सही, तो यही उत्तर होता है। यदि आपको समझ में आया हो तो एक लाइक कीजिएगा, और पसंद ज़्यादा आता हो तो इस तरह का वीडियो पाने के लिए आपको पता है कि अब करना क्या है। तो इतने के लिए बड़े भाई धन्यवाद।